दोस्तों, अगर स्किप करते करते आप इस वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो पर थोड़ा बने रहिए। तो आप आए हैं तो कुछ सीख के जाइए। मैंने यहाँ आपके लिए लाए हैं आलू गोभी की टमाटर की सब्ज़ी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक टमाटर, आलू, गोभी, हरी मिर्च कट कर ली है। तो आप देख सकते हैं मैंने इनको धो के अच्छे से कट कर लिया है और यहाँ पर मैंने मटर छील के रख लिया है सौ ग्राम। अब हम कढ़ाई पर तेल डालेंगे सरसों का और इस पर हम कटी हुई प्याज, हरी मिर्च डालकर फ्राई करेंगे। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन अब तक पहुँच जाए। आपको इनके मीडियम आंच में ही फ्राई करनी है। इसके बाद मैंने यहाँ एक कटा हुआ टमाटर डाल दिया है और इसको फ्राई कर लेंगे। इन्हें अच्छे से पकने के बाद मैंने थोड़ा यहाँ पर नमक डाल दिया है क्योंकि टमाटर हमारा नमक डालने से जल्दी पक जाएगा। दोस्तों, अगर ये सब्ज़ी आप इस तरीके से बनाते हैं तो यकीन मानिए आप बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बना के तैयार कर लेंगे घर पर ही, जैसे होटलों में बनती है। तो दोस्तों, मैंने ये जो सारे फ्राई किए थे इन्हें निकाल लेंगे। इसके बाद हम इसको पीस लेंगे। इस पर पीसने से पहले मैं यहाँ तेल में डाल देती हूँ और तेल, जीरा और इसके बाद आलू डाल के फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हमें मसाले पीसने में थोड़ा समय लगेगा, तब तक ये भी फ्राई हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ इन्हें पहले फ्राई कर दिया है, अब देख सकते हैं। इसके बाद मैंने मटर डाल दिया है और गैस को कर दिया है स्लो। इसके बाद ये फ्राई होते रहेंगे। तो चलिए हम मसाला पीस लेते हैं। मसाला पीसने के लिए हमने यहाँ पर हल्दी और सब्जी मसाला, थोड़ी लाल मिर्च डाली है और इनमें थोड़ा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लिया है। तो यही हम मसाला हमारी सब्ज़ी का स्वाद बढ़ाने वाला है। तो मैंने यहाँ पर एक कटा हुआ टमाटर और डाल दिया है और स्वाद अनुसार नमक, और इनको अच्छे से और मिक्स करके फ्राई कर लेंगे धीमी आंच में। ये फ्राई हो चुके हैं तो हम पिसा हुआ ये मसाला डाल देंगे और इन्हें मिक्स कर देंगे और इसे धीमी आंच में थोड़ी देर पका लेंगे क्योंकि मसाला भी पक जाएगा धीरे धीरे। और चम्मच से हमें चलाते ही जाना है क्योंकि मसाला नीचे तल पे लग जाएगा। अगर आपने ऐसी सब्ज़ी कभी बनाई है तो कमेंट में ज़रूर बताएं, अगर नहीं बनाई है तो भी आप बताएं। देखिए मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है और ये सब्ज़ी हम तरीदार बनाने वाले हैं तो इसे हम पकने देंगे। देखिए यहाँ पर कितना उबाल आ चुका है और इसे चम्मच से हम चलाते जाएंगे। आप चाहे आप देख सकते हैं आलू को दबा के देखेंगे कि हमारी पकी है या नहीं। सब्ज़ी हमारी पक चुकी है तो गैस को हम कर देंगे बंद। इसके बाद कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ आलू गोभी टमाटर की सब्ज़ी स्वादिष्ट और टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है।